ही गैस क्या हल चाल आज इस वीडियो पर बात करेंगे होमी स्कीन सेटाप के बारे में पहले ही बता दू ये कोई specific device like realme xiaomi का theme नहीं है अगर आप एक android phone user हो तो इन होमी स्कीन सेटाप को आप अपने किसी भी brand के phone पर apply कर सकते हो सारे process में वीडियो पर बताऊंगा साथ मैं आपको backup file भी दे दूँगा लेकिन उससे पहले चैनल को subscribe नहीं किया तो कर लो क्यूंकि हम इस टाइप के वीडियो ही डालते हैं और ज़दा बतम नहीं करते हैं चले वीडियो स्टार्ट करते हैं ओके आज आपके साथ दो homie skin setup शेयर करोंगा setup complete करने में जितने भी files की जोड़त होगा उसका download link description box पर आपको मिल जाएगा setup number one की बात करो तो उसका interface कुछ इस तरह दिखते हैं और app drawer का look कुछ ऐसा है आज के इस दोनों setup को करने के लिए सबसे पहले play store से आपको nova launcher को install कर लेना है then और भी जितने files जैसे की wallpaper, widget, icon pack, backup files सबको एक साथ zip करके मैं मेरे website पर डाल दिया हूँ आपको उस zip file को पहले download कर लेना है website का link description box पर आपको मिल जाएगा अभी आपको इस zip file को unzip करना है, then जो जो apps इधार है एक एक करके सबको install कर लेना है setup शुरू करने से पहले nova launcher को default कर लेना है, उसके लिए nova launcher setting पर आके आपको इस option पर tap करना है then default launcher nova को select कर लेना है now शुरू होता है हमारा setup process, home skin पर long tap करके आपको जाना है wallpaper पर then मेरे दिया हुआ उस folder पर आके आपको इस wallpaper को apply कर लेना है then जाना है nova setting पर उसके बाद backup and restore restore backup पर tap करके आपको इस nova backup file को select कर लेना है then press ok, first widget पर tap करके जाना है vanilla kwgt के अंदर then आपको धूर्णना है vanilla 122 number widget को उस पर tap करना है then save second widget पर tap करके जाना है टाइटन kwgt पर then jet के 7 number widget को select करना है और save that's it आपका home skin setup complete हो जाएगा setup number 2 की बात करूं तो वो कुछ इस तरह दिखते है home skin कुछ ऐसा है और app drawer कुछ ऐसा देखने को मिल जाता है setup number 1 की तरह similarly इसका भी zip file आपको डाउनलोड करना है then apk files को एक एक करके इनिस्टॉल करना है उसके बाद wallpaper as it is आपको एपलाई करना है then nova setting पर जाके restore option से इस backup file को select कर लेना है first widget पर tap करके जाना है rainbow kwgt पर then इधर से widget number rb 047 को select कर लेना है then overlap group पर tap करके आना है position पर अभी इसको थोड़ा इधर उदर करके सही से adjust होने के बाद shape कर लेना है second widget पर आके जाना है blended kwgt पर और widget number 0006 को select करना है then layers पर आके इसका sides थोड़ा बढ़ा करना है then save तो ऐसे करके दोनों setup भी आप अपने homie skin पर apply कर सकते हो आस तक इतना ही मुझे उमिदे इन दोनों homie skin setup आपको अच्छा लगा है इन मेंसे कौनसा setup आपको ज़्यादा अच्छा लगा है नीचे comment करना मत भूलना बाकी चैनल को आभी तक सब्सक्रेब नहीं कियो तो अभी कर लो मुझे पता है आप मेंसे बहुत लोग वीडियो देखते हो लेकिन सब्सक्रेब नहीं करते हो तो प्लीज कॉंसीडर सब्सक्रेब बटन और अगर आपको ऐसा ये नोवा setup और चाहिए तो नीचे वो भी कॉमेंट करना आपके रेस्पोंस अगर अच्छा हैगा तो एबरी मन्त में दो तिन नोवा लॉंसर setup भी शियार करूंगा बाकी चलिए मिलतम बहुत ही जल्दी एक नए वीडियो के साथ अब तक के लिए टेक क्यार बै बाई